नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जब बीम की ढलाई होती है, सही तरीका ना होने की वजह से दोस्तों बीम इस तरीके से बीच में दोस्तों या तो इस तरीके से टेढ़ा हो जाता है और साथ ही साथ दोस्तों अलग-अलग जगह पे क्रैक्स भी देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप देख सकते हैं नीचे में जो ब्रिक वर्क किया गया है ना, क्या बीम के नीचे इस तरीके से ब्रिक वर्क करना ज़रूरी है या फिर इसके बिना भी हम बीम की ढलाई कर सकते हैं? क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं एक ईंट की कीमत दोस्तों सात से दस रुपये तक होती है, ठीक है। अगर हम इस तरीके से जो बीम की ढलाई हो रही है, ठीक है, पूरा कंक्रीटिंग किया जाएगा, ठीक है ना, ये इस लेवल पे होगा, ठीक है, इसको नीचे लाया जाएगा। लेकिन जी ये जो ब्रिक वर्क किया गया है ना, अगर इसको नहीं दे तो समझ सकते हैं कि पूरा का पूरा दोस्तों ये चीज़ें जो है वो इन्वेस्टमेंट पे भी अफेक्ट डालती है। अब ये जो ब्रिक सोलिंग है दोस्तों, इसको भी करने के अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके अपनाए जाते हैं। बहुत जगह क्या किया जाता है कि इस तरीके से ईंट बिछाने के बाद दोस्तों डायरेक्ट इसके ऊपर दोस्तों इस तरीके से रेनफोर्समेंट बांध करके कास्टिंग ढलाई कर दी जाती है। बहुत जगह जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल सीमेंट सैंड का मोटार बना करके दोस्तों इसको एक लेवल पर दोस्तों इस तरीके से ब्रिक वर्क किया गया है। एक मजबूत बीम के लिए दोस्तों निश्चित तौर पे ये काम बहुत ही सही किया जा रहा है, लेकिन क्या इसके बिना भी हम बीम ढलवा सकते हैं? दोस्तों बीम जो इस तरीके से कर्व लेता है ना, ठीक है, क्योंकि दोस्तों बीम के ऊपर जो भी ब्रिक वर्क होगा ना वो सारा का सारा लोड बीम पे आता है। अगेन दोस्तों बीम अपने लोड को इस तरीके से कॉलम में ट्रांसफर करता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये बीम अगर सही तरीके से लोड को ट्रांसफर नहीं करे तो क्या होता है कि बीच से दोस्तों इस तरीके से बीम ही झुक जाता है। बहुत जगह आपने देखा होगा दोस्तों कि बिल्कुल नया बीम में भी क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। तो दोस्तों कभी भी जब ब्रिक वर्क करें, ब्रिक वर्क तो जरूरी है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों आप जब भी शटरिंग लगाएंगे तो इसके नीचे में शटरिंग लगाने का कोई ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि बीम एक बार कास्ट अगर कर देते हैं, ढलाई हो जाती है, तो फिर शटरिंग को निकालेंगे किस तरीके से, ठीक है, इसलिए सिर्फ साइड लगा करके ही दोस्तों बीम की कास्टिंग की जाती है, ग्राउंड बीम की खास तौर पे। ऊपर में जैसे जैसे काम बढ़ता जाएगा दोस्तों, काम फ्रेम स्ट्रक्चर हो रहा, फिर तो दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं शटरिंग के। तो अब ये ब्रिक वर्क में दोस्तों मोटार भरना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है ताकि दोस्तों ये पहली चीज़ है, ये चीज़ है बिल्कुल एक लेवल में होना चाहिए, ठीक है। लेवल पाइप से दोस्तों पहले तो आपको लेवल लेना चाहिए ब्रिक वर्क करने से पहले, ताकि बिल्कुल हमारा ये जो बीम रहे एक लेवल में रहे, ठीक है, ये चीज़ें हो गई। दूसरी चीज़ दोस्तों, अगर आप इन गैप में जो ब्रिक वर्क के बीच में जो गैप है दोस्तों, इनमें अगर मोटार नहीं डालते हैं तो जो आप दोस्तों कंक्रीटिंग करेंगे जब, तो क्या होगी, जब आप वाइब्रेटर वगैरह चलाएंगे दोस्तों तो वो कंक्रीट क्या होगा दोस्तों, इन गैप से इस तरीके से बहना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। सीमेंट स्लरी खासतौर पर दोस्तों बर्बाद चली जाएंगी और ऐसे में दोस्तों आपका जो बीम का स्ट्रेंथ होना चाहिए वो नहीं आ पाएगा।
तो समझ ले दोस्तों, जब भी घर बनवाना स्टार्ट करें आप ग्राउंड बीम से स्टार्ट करें। दूसरी चीज़ दोस्तों, बीम के नीचे इस तरीके से ब्रिक वर्क करवाएं। और एक चीज़ का आप ध्यान देंगे दोस्तों, जब भी आप इस तरीके से बीम बनाएंगे ना तो इसमें जनरली दो जोन होते हैं, ठीक है। ये ऊपर वाले को हम लोग बोलते हैं कंप्रेशन जोन और ये नीचे वाला दोस्तों टेंशन जोन है। आप देख सकते हैं ऊपर में सिर्फ दो सरिया है जबकि नीचे में तीन सरिया लगाया गया है। और ये इसलिए किया गया दोस्तों क्योंकि जब भी इस बीम पे अगर लोड पड़ेगा ना, ठीक है, तो ये अगर मान लीजिए मेरा उंगली बीम है तो जब भी इस पे लोड पड़ेगा दोस्तों ये इस तरीके से झुकना चाहेगा, ठीक है। ये वाला ऊपर वाला जो पार्ट है वो कॉम्प्रेस होगा और नीचे वाला दोस्तों टेंशन में आएगा। टेंशन में आने का मतलब है दोस्तों ये चीज़ें खिंचाव में रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों अधिक मजबूती की आवश्यकता होती है। दोस्तों जहाँ पे कैंटिलीवर बीम की अगर बात की जाए तो ये पूरा का पूरा सिनेरियो उलट हो जाता है, लेकिन अभी इसी बीम के बारे में बताऊंगा ताकि कंफ्यूजन ना हो। एक चीज़ का आपको और ध्यान देना चाहिए दोस्तों कि कभी भी जब बीम में दोस्तों इस तरीके से रिंग लगाते हैं दोस्तों, पहली चीज़ है जो हुक एंगल है 135 पे होना चाहिए, ये कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये 90 डिग्री वाला अपोजिट कंडीशन में दोस्तों थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है, 135 रहे सेफ साइड में रहने के लिए। और साथ ही साथ दोस्तों अल्टरनेट वे में इसको जो है वो टाई करना चाहिए, ठीक है। एक यहाँ पे है, दूसरा हुक यहाँ पे है, तीसरा हुक यहाँ पे, चौथा हुक यहाँ पे, मतलब कि एक पैटर्न बना ले इस तरीके से अल्टरनेट, ताकि बीम एक जगह से बिल्कुल भी कमज़ोर ना हो। जब बीम को ढालने की बारी आए दोस्तों तो आपको एम ट्वेंटी ग्रेड के कंक्रीट का इस्तेमाल करना चाहिए। मतलब एक बोरी सीमेंट में आपको डेढ़ बोरी बालू और तीन बोरी गिट्टी का आप इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से अगर आप कंस्ट्रक्शन करवाएंगे तो लॉन्ग टर्म में दोस्तों मजबूती के साथ साथ बढ़िया फिनिशिंग भी आएगी। और कभी भी ढलाई में दोस्तों वाइब्रेटर को बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। वाइब्रेटर हमेशा जहाँ भी कंक्रीटिंग हो दोस्तों वहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए। उसके लिए आपका शटरिंग का सही होना भी ज़रूरी है, तभी आप वाइब्रेटर का सही इस्तेमाल कर पाएंगे। फिर मिलता हूँ दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।